आज हम सब समझते हैं railway का एक जो सुरक्षा कवच है वो होता क्या है वो कैसे काम करता है और कितनी तूरी पर काम करता है और ट्रेनों में ऐसी कौन सी सुझा हो जाए कि एक्सेजेंट ना हो तो समझते हैं देखें railway का सुरक्षा कवच क्या है एक protection device है जिसको हम सब क्या बोलत मतलब आपको सेंसर के इसाब से रेडियेशन के इसाब से सुरक्षा कवच काम करते हैं तो आयो समझते हैं देखें डाइग्राम में हमने एक satellite बनाए है यह satellite है और जो बीच में दिक्राए जिसी तर टावर है और जो हमने घर के बनाए है यह station building है और यह क्या है ट्रैफी के सिस्टम है एक station मतलब यह देखें चार चीजें यहां पर हमने इस्टाल करके एक है सैटलाइब एक है टावर एक कौन सा है एक है ट्रैफीक यह जो रेड कलर का बनाए है ट्रैफी कोलाइजन एवाइडेंस सिस्टम है और क्या है station building है तो देखें यह कद काम करता है देखें विद्फेर ने आमर ने सामने हो या देखें डू प्राकन ** अमरे सामने हो या दो neon पीछे हैं मतलब यह आंटीना लगे होतें एक GPS के लिए लगा रहता है एक लगा रहता है R.E.F.I.D. के लिए R.E.F.I.D. क्या है देखें यहाँ पे हमने R.E.F.I.D. का Radio Frequency Identification नीज आपको यह पता करता है कि ट्रेन की स्पीड मतलब कितनी तेज से चल रहा है यह R.E.F.I.D. सर्च यह बताता है आपको देखें और कौन सा रेडियो एंटीना मतलब जो सैटेलाइड से अटेच होता है उसका जो सैटेलाइड जो से मैसेज दिसता है और कौन दिखता है यह R.E.F.I.D. से जो भी आ रहे है जो भी रेडियसन आ रहे है जो भी करंगे आ रहे है वह कहां पर आ रहे है इस ट्रेन के यह वाले जो बने हुए है जो हमने एक आंटीना बनाया है और यह है तो यहां पर देखें एक यह क्या है एक यह पावर के लिए बना है जो के रेडियो आंटीना है यह के GPS के लिए ब ट्रेन को कि यह ट्रेन का यहां GPS के खुरू आपको पता है GPS के खुरू किसी का लोकेशन पतादा सकते हैं यह इस ट्रेन का लोकेशन हम सब ट्रेन में बैठे रहते हैं GPS को बार जाते हैं तो यह ही रेडियो फ्रेकंसी अडिटिफिकेशन है, मतलग यह बताता है कि आपका स्पीड यह तरह है, जिस ट्रेने आप बैठे हैं, उसकी स्पीड इतनी है, जिस जैसे आप बैठे हैं, जिसकी स्पीड 180 से 120, 130, सम्तिंग ऐसे हैं, तो आप इससे पता करेंगे, आर्याफाइड है, ज यह तरह है, जिस ट्रेन में लगे रहते हैं, तो इस तरीके से याद रखेंगे कि दो जगा रहते हैं, एक ट्रेन में, वह रिडियो कम्यूनिकेशन के लिए बता है, मतल़ इस पीड को बताएगा कि इतना स्पीड चलरा GPS क्या है, सैटलाइड क्या है, सैटलाइड आपके ल है तो समगते हैं लिए यह हाँ से रख ये इस यह हैं इसके आउपना से अचछ यह है और यहिंस आपनायग को इस में आगले ट्रेन को मतलब इस इस वाले ट्रेन को भीशने हैं पर इस आप dab punct ज़लब कर दो का कि धिला तो तो आजकर ये जो है ये हम समस्पने बढक ना बनाया है इस सिगणल लाइट पिन होते हैं घ्रेइन होता है और तिन होते हैं और ये जो भने हुए हैं यह यह हम सम याद रखेंग East इह आप घ्रियाद प्र lak out तो धेशन हुएард त्रेंद को भेज रहा है। दोसरे ट्रेंद को भेज रहा है। तैसरे, मतलब तीसरा प्लेस क्या है। इस्टेंद को भेज रहा है। यह जो टावर है जो रेडियो कम्यूनिकेशन के लिए वो तीन जगा यह ही मैसेज़ वेज रहा है इस ट्रेंग को और किसको बहिए ट्रैफिक को लाजिजन अवाइबिन सिस्टेम को जो इस्टेशन बना है जो उसको यह बताता है कि कौनसा ट्रैफिक जादा क्या है इसके ब रेडियो कम्यूनिकेशन टावर के नाम से जानते हैं तो देखें यहां पर इस ट्रेंग में लगेज़ दे हैं आपरेशन का इंडिकेशन पैनल मतलब उसको क्या चरता है जो वहां पर लोगो पाइलोत होता है उसको ओ सिश्टेम देशता रहता है कि आपका इसको इतना है आगे आने वाले इस्टेशन है और ट्राफिक लाइट है जिसको हम सब सिगनल लाइट बोलते हैं यहां पर ये सिगनल करेंव देखें लोको टी सी एस त्रैफिक पोलाज़न इवाइड़ेंस सिष्टेम इस्टेसन यहां लोगो में मतलब दोनों लोगों में लगे यहां प यह GPS क्या गरता है, मैसेश भेज़ता है इस train को और station building को और tower क्या गरता वाई इस train को दूसरे train को और किसको भेज़ता है यह traffic license जो evidence system बढ़ेंगे उनको भेज़ता है मतलब याद रखेंगे GPS भी तीन जगा भेज़ता है पहले train को दूसरे train को और किसको station building में जहां आपका station बना हुआ है उस building को और tower इही जगा भेज़ेगा इस train को इस train को और traffic collision evidence system को भेज़ेंगे तो देखें यहाँ से operate कर रहे हैं यहाँ से operate किसको किसको करते हैं यह जो बना हुआ है हमसा का जो यह जो बना हुआ है जहां पर हमने आर याफ आईडी station frequency रेडियो frequency identification जो फिट है वो इसमें रहता है तो यह हर जगा लगे रहते हैं तो ट्रैकों के बीच यह लगे रहते हैं तो इस तरीके से इनके communication system होते रहते हैं अब काम कैसे करता है GPS मैसेज भेज़ाए train को कि आपका location यहाँ है station वाला उस location को समझता है और tower के अगर को उस speed को बताता रहता कि आपका studio आदेगे अब यह काम कैसे करता है यह क्या है जैसे ही आपके अगर बीच का gap जैसे ही आप यहाँ आप पहला तो क्या है traffic light जो हमसा signal light अगर आप जो है signal light के पास कहुचने वाले हो तो यह system क्या करता है यह automatic अगर मालो आप ड्राइजर या जो लोको पाइलेट है अगर वो सही से वर कर रहा है तो ठीक है अगर वाजी यह automatic system है तो यहाँ पर अगर मालो आप ड्राइजर अगर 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 अपना नेजीजर से कहीं तो यह क्या गता है automatic system है तो तुरंत क्या गरेगा जैसे आप signal light के पास पहुचने वाले हो तो यहाँ पर देखें यही system यहाँ भी है अगर आप signal light के पास अगर पहुचने वाले हो तो साड़े 300 मेंटर के पहले यह रुख जाएगा अगर इनके ट्रेनों के बीच का difference अगर एक किलोमेटर है तो automatic brake apply हो जाएगा रुख जाएगा तो इस तरीके से समझ जाएगे अगर ट्रेनों का बीच का distance जैसे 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 कम होगा तो वैसे वैसे इनका speed धीरे धीरे कम होगा और एक टाइम जैसे ही एक किलोमेटर होगा तो अभी लांच हुआ है जो उसका साड़े 300 मिटर पर है कि साड़े 300 मिटर लेकि इस टेंडर अभी ही को मान के रखे हैं हम समय उसको मान के रखे हैं कि जो रेर्वे ने इस टेंडर मान के रखा है वो एक कि एक किलोमेटर के बीच का अगर इनका difference है तो automatic brake apply होगा और पुर जो तीन सो लोग आज जो है डेस कर गया है तो साड़ यह नहीं होता जो कि यह इसी लिए इसको क्या बुलाई रखता है रेल्वे का सुरच्छा कबच इस टे डिवाइस है रेल्वे का कि एक किरोमेटर अगर रहेगा तो automatic brake apply रुख जाएगा और trainer रुख जाएगी देखे क जहां तहां पर लगा हुआ है दख्षिन मज रेल्वे में 1,088 km के राष्टे में लगा हुआ है अभी तक जो है 565 ट्रेनों में एप्लाई किया गया है अब 27 ट्रेनों पर जो है एप्लाई दिया गया है लेकिन रिकार्ड में है 65 ट्रेन तो याद रखेंगे क्रास कर रही है तो उसका स्पीड अगर 120 से 130 या ज्यादा कुछ है तो यह जो सिंसर है इसको कम कर देता है और कितना कम कर देता है 30 किलो मेटर जाता है अभी जो लगा हुआ है तुझ काम चल रहा है तो कुछ काम चल रहे हैं कई लगा दया गया है तो यह समस्थने हैं यह है railway का सुरक्षा device जो की train के accident को रोपता है अगर यही चीज अगर उलिसा के जो उलिसा में जो accident हुआ अगर यही system लागा होता तो आज यह accident नहीं होता तो बस सकती थे तो याज रखेंगे इसका जुने इसकी सुर्वाति जो है 14 अपरेल 1997 में हुआ था जो की दो जनवरी 2000 जो है 2002 में इसका ट्रायव हो गया था तो अभी भी जो है लगाने का बात चल रहा है तो याद रखेंगे इसके पहले ट्रायव हो चुके थे तो उसमें लगा 82% जो है इसे की डिवाइस से जो है बचे यह थे तो इसमें कुछ एज़क्शन में कब काम में करेगा जब इसका स्पीड बहुत ज़्यादा होगा रोखते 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 खुधी इसके पास पहुंच जाएगा इसलिए जो है कभी कज़ाब एक्सेडेंट हो जाते हैं यह तभी एलाव होगा जब ट्रेंट की स्पीड 120 से 130 या 1500 के नेरेश्ट है तभी यह प्लाई होगा सब्सक्त प्लाई की।